જે હસવા માટેની ટૂંકી વાર્તા જે માં जीवन में हास्य का बहुत ही महत्व है। हास्य जीवन में दुख को भुलाकर नई उमंग भर देता है। इसमें हंसने से स्वास्थ्य अच्छा रहता है। बच्चों, हंसना है ना? तो चलिए हम आगे चुटकुले देखते हैं। एक दिन की बात है, मम्मी अपने बेटे से कहती है, बेटा देखना गेहूँ सूख रहा है, कहीं गाय ना खा जाए। थोड़ी देर बाद गधा आकर गेहूँ को खाने लगता है। मम्मी जब यह देखकर बोलती है, अरे अरे, गधा गेहूँ खा रहा है और तुम उसे हटा नहीं रहे हो। फिर बेटा उसको उत्तर देता है, आपने तो गाय को हटाने को कहा था, यह तो मम्मी गधा है। दो दोस्त व्याकरण की तैयारी कर रहे थे। पहला दोस्त, दीपक मिठाई नहीं खाता, तो इसमें दीपक क्या है? दूसरा दोस्त बोलता है, मूर्ख। मालिक अपने नौकर से, तू कोई भी काम करने से पहले मुझसे पूछ लिया कर। एक दिन उस नौकर ने रसोई घर में बिल्ली को दूध पीती हुई देखा। फिर वो अपने मालिक के पास आया और बोला, रसोई घर में बिल्ली दूध पी रही है, क्या उसे मैं भगा दूँ? एक आदमी दुकानदार के पास जाकर बोला, जनाब, कुत्ते का बिस्कुट मिलेगा? दुकानदार बोला, यही खाओगे या घर ले जाओगे? रामू शामू को देखकर, क्यों बे गधे को लेकर कहाँ जा रहे हैं? शामू बोला, मूर्ख हो क्या, गधा नहीं, ये कुत्ता है। तो रामू ने कहा, मैंने तो कुत्ता कुत्ते से ही पूछा है। अभ्यास, बच्चों को अपना मनपसंद चुटकुला सुनाने के लिए कहें और प्रोत्साहित करें। आपका मनपसंद कोई भी तीन चुटकुले लिखना है। दूसरा क्वेश्चन, पत्रिका में से चुटकुले खोजकर पढ़िए। तो यही मैं चार चुटकुले बताती हूँ। इनमें से पहला, मालकिन। रामू, मैंने कहा था पूजा के लिए धूप ले आना। तो रामू बोलता है, मगर लाता कहाँ से मालकिन, आज तो दिन भर बादल छाए छाए रहे। अभी दूसरा, अरविंद अक्ल बड़ी या भैंस? तो वर्षा उसको उत्तर देती है, भैया पहले दोनों का जन्मदिन बताओ, तभी तो पता चलेगा कौन बड़ा है। अभी तीसरा, अमित, भाई रात को सूर्य क्यों नहीं निकलता? तो सुमित है, वो बोलता है, निकलता तो है। अमित, फिर दिखाई क्यों नहीं देता? तो सुमित बोलता है, अरे अंधेरे में से कैसे दिखाई देगा? पिता, लंका को सोने की लंका क्यों कहते हैं? तो बेटा बोलता है, इसलिए कि वहाँ कुंभकर्ण जैसे सोने वाले लोग थे। तीसरा क्वेश्चन, निम्नलिखित शब्दों का विलोम शब्द ढूंढकर लिखिए। विलोम, यहाँ पे दो स्टार है, इनमें से एक तरफ शब्द है, दूसरी तरफ विलोम शब्द है। तो सूखा तो गीला, सुबह शाम, मूर्ख बुद्धिमान, दोस्त दुश्मन, गलत सही, दिन रात। वो इस विलोम शब्द पर आधारित वाक्य बनाइए। अब हमें सूखा और गीला दोनों के उपयोग से वाक्य बनाना है, तो बनाते हैं। मैंने सोचा मेरा पाजामा सूखा होगा, लेकिन वह गीला था। सूखा और गीला दोनों का उपयोग हो चुका। अभी दूसरा, लोग मीनू को मूर्ख समझते थे, लेकिन वह बुद्धिमान निकला। इनमें से मूर्ख और बुद्धिमान दोनों। अब तीसरा, सुबह में बारिश का वातावरण था, लेकिन शाम तक नहीं आई। तो सुबह और शाम। मैं समझ रहा था मेहुल मेरा दोस्त है, लेकिन वह दुश्मन निकला। तो दोस्त और दुश्मन। पांचवा, सूर्योदय होने से दिन होता है और सूर्यास्त होने से रात। इनमें दिन और रात। चौथा क्वेश्चन, इन्हें और क्या कहते हैं, छांट कर लिखिए। इसका मतलब है समानार्थी शब्द। दोस्त, एग्जाम्पल दिया है दोस्त तो मित्र। दूसरा सुबह, प्रातःकाल भी बोलते हैं। मूर्ख को बेवकूफ़ भी कहते हैं। वक्त का दूसरा नाम समय है। उपर्युक्त समानार्थी शब्द आधारित वाक्य बनाइए। इनमें हमें एग्जाम्पल दिया है, राजा और कालिदास अच्छे दोस्त थे। राजा और कालिदास अच्छे मित्र थे। ये दोनों वाक्य हम लिख सकते हैं, मित्र भी और दोस्त भी। मैं सुबह जल्दी उठती हूँ। दूसरा वाक्य, मैं प्रातःकाल जल्दी उठती हूँ। दूसरा, मिनक मूर्ख था। तो उसका दूसरा वाक्य भी लिख सकते हैं, मिनक बेवकूफ़ था। इसी वक्त गाड़ी जा रही है। इसी समय गाड़ी जा रही है।